नमस्कार दोस्तों मैं आपका फिर्ट से स्वागत करता हूँ आपके अपने इस चैनल में दोस्तों आखके जो हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं वो बहुत ही जबर्दस वीडियो है दिपावली के विशे में और इस दिपावली के दिन हर को चाहता है कि उसके घर में परकत हो महालक्षमी का बास हो और धन दोलत उसके उपर बरस्ती रहे सो बागय चाहता है समर्दी चाहता है सुख सांती चाहता है परिवार का सुख चाहता है दोस्तों इसी विशे में हम आज आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं बस आप से एक ही अनुरोध है कि बस आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखें अंत में हम आपको कुछ ध्यान रखने वाली बाते बताएंगे और कुछ एक गुप्त बात भी जरूर बताएंगे दोस्तों आज की जो वीडियो है हम आपके लाए हैं इन 11 जगों पर जरूर जलाएं दीपक साल भर बरसेगी मात भर ये वीडियो आप पूरी अंत तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी हो सके आप जहिं भी गल्टी ना करें और माता लक्ष्मी की आपके घर पर पर सुख में हो और आपको जीवन विल्कुल सुकश में हो आनन्द और सुक्शु समर्दी से और असमाज में प आप भी बताई जाएगी बस देखते रहें अंत तक ये वीडियो अब बात करते हैं अपने आज की इस वीडियो के विशे के बारे में इन ग्यारा जगों पर जलाएं दीपक साल वर बनी रहेगी महाल अश्मी की किर्पा दोस्तों दीपावली पांच दिनों का तेवहार है ध चारो औरों का अंदकार दूर कर देते हैं और जैसे दीपावली का संदेश है अंदकार पर विजय पाने का वे आफसार्थक कर देते हैं लेकिन इस मौके पर आपको कुछ खास जगों पर दीपक जलाने चाहिए ताकि पंच महत्व का कुन्यफल आपको मिले और पूरे साल महालक्षमी और महागनेश जी की किरपा आपकी घर पर बनी रहे हैं पहली है दीपावली की संद्या यानि दीपावली की सामपर लक्षमी पूजन से पहले आपके मुखेदवार पर सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाए दोस्तों घर के आंगन में तो आप घीका एक दीप का दिपक जरूर जलाएं दोस्तों यदि संभब हो सके तो आप रखेव गाये का देशी घी इस्तिमाल करें और यदि इसमें के मंदिर में जाकर के आप डीप दान जरूर करके आएं। आप पांच या साथ गी के ले जाएं और अपने इश्ट देव के अलावा शीव मंदिर और अन्य मूर्तियों के सामने विदीपक जरूर जलाएं और समरिद्धी की कामना करें। दोस्तो समरिद्धी की काम ना आपको मनमन में करनी है कोई बात नहीं दोस्तो आपको अंतमेधम कुछ खास बाते बताने ही वाले हैं उसी के दोरान आपको सब बता देंगे तब तक आप सभी जानका हाशिल कर लें और कोई भी बात आपसे चूक ना जाए इस बात का ध्यार दोस्तो तीसरी बात जो है घर के नजदीक जो आपके पास जो मुख्य चौराया हो उस पर दीपक जलाकर जुरूर आए चौती बात जो दोस्तो लक्षमी पूजन के बार पीपल के पेड़ के नीचे आप दीपक जलाकर आए अपने घर और घर के आसपास कहीं भी अंधेरा दिखे तो संकोच ना करें और वहां दीपक जलाकर जुरूर आए पांचमी बात रात को अपने शेयन का अक्षिया नहीं कि आपका बैडरूम जो है उसमें गी का दीपक जलाए लेकिन साथ ही इसमें कपूर भी रख दें कहते हैं कि इस से आपके दमपत्य जीवन में मदु से आधी होते हैं भगवान भी वास नहीं करते दोस्तों चार लाख उपाई कर दोस्तों छती बात जो है घ्रश्वनी दीपावली की रात खाना बनाने से पहले दो दीपक रसोई घर में जरूर जलाए यह जो बदी ग्रहनी है आप घरमे जो भी बदक की खाना बनाता हूं आपकी वाइफ हूँ आपकी शिष्टर हूँ आपकी माता जी हूँ वो रसोई घर में खाना बनाने से पहले दो दीपक जरूर जलाएं इससे मा अनपूर्ण प्रसंद होती है और घर में घर में जो आपके खाद्यानों के भंडार है उनकी ब्रदी होती रहती है दोस्तों जी इने के लिए रोटी, कपड़ा, मकान यहीं चाहिए और इन सब के लिए चाहिए पैसा दोस्तों यदि आपके घर में पैसा होगा तब यह सब चीज होंगी अर्थात यदि आप मैंसा किया अन्यपूर्ण परसंद होंगी आपके घर में खाद्यान आएंगे खाद्यान के ल जरूर जलाएं आठवी बात है दोस्तों तिजोरी में ना सही लेकिन तिजोरी के नदिक अगवान कुवेर की प्रासना करते हुए एक तिल के तेल का दीपक जरूर जलाएं इससे दोस्तों साल भर तिजोरी भरी रहने के योग बंदे रहते हैं नौमी बात दोस्तों घर के पास नदी या नहर बहती हो तो उसके किनारे पर दीपक जरूर जलाएं ऐसा संबब ना हो तो घर में नल या जल के किसी भी इस्तरोच के नजदीक एक दीपक जरूर जलाएं कहा जाता है कि मा लक्षमी जल के रूप में भी घर में मौजूद र यानि ऐसा दीपक जिसके चार मुख होते हों, चारो कौनों पर जरू जलाएं और भगवान गनेश जी से अपने चारो तरफ से सुख और समर्दी की कामना जरू करें, आपको चोव मुखा दीपक जलाने से गनेश जी से प्रासना करने हैं दोस्तों, दोस्तों ग्यार्मा और हम अंतिम है, इसके बाद हम आपको कुछ ध्यान रखने वाली बात हैं और गुप्त बात जरूर बताएंगे, दोस्तों ग्यार्मी बात है, दीपावली की रात पूजन के बाद तूलसी के पूदे के नीचे भी एक धीपक जरूर जलाएं, दोस्तों अब हम आपको बताने वाले हैं जो कुछ खास बात है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए है दोस्तों पहली बात है जो हमने आपको बताया कि आपको अपने घर के दर्वाजे पर सर्चों के तेल का दीपक जलाना है संध्याकाल संध्याकाल उस समय जब सूर्थ जुप गया हो लेकिन अंधेरा ना उस समय पर आप ये दीपक जलाएं दोस्तों दूसरी बात है कि आप जो मंदिर में जाकर के दीपक दीपदान करने वाले हैं कोशिस करें कि आप मुर्ती के जितने पास बगवान की प्रतिमा के जितने पास जाकर के आप मंदिर में दीपक जलवा सकते हैं उतना जलाएं, अन्य साथ आप वहां मौझूद पुजारी को भी दीपक जला कर कह सकते हैं कि आप इनके समीप रख दें, दोस्तों यदि आप घर के आसपा चोराया ना हो, तो आप किसी भी दूर दराज के सुमसाम पड़े हुए चोराये पर भी आप ये कारे कर सकते हैं दी पल के पेड़ के नीचे दीपक जलाना है, आप यदि हो सके, जितना हो सके ये ध्यान रखें कि आपको ये उपाय करते हुए कोई देख ना ले, दोस्तों अपने रसोई घर में जो आप दो दीपक जलाने वाले हैं, उसके साथ ये ध्यान रखें कि जब खाना बनने से पहल कैसी भी बाल्टी हो, उसमें साफ पानी भरके रसोई में अवश्य रख दे, दोस्तों तिजोरी के पास जो आप कुबेर महराज के लिए दीपक जलाने वाले हैं, उसमें दोस्तों आपको विशेश तोर पर ज्यान ही रखना है कि दीपक का जो मुँ होता है, वो आपको ति का मार के, जलाते हैं, उसके पास आप नल्की और encouraging कर मक करके उस दीपक को जलाएं, यह तो आप घरों में इस्तेमाल करे आदे हो तो वहाँ पर जो आपियों म MAK बनाएं उसकी और दीपक के जलायं, तो जो आप चारों को को देपक को जलाने वाले वाले हैं, यह यह तुल्ची के पौदे के नीचे हम दीपक जलाने वाले हैं, दुल्ची के नीचे तु दीपक जलाएंगे, उस दीपक का मूव भी तुल्ची के तने की ओर होना चाहिए, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में किवल इतना ही, कल फिर आपसे मुराकास होगी, तब तक के लिए में जादे धन्यवाद और कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जय बजरन भी और चैनल सब्सक्राइब करना ना बूले,